इनेक्यूलिटी, इनेक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन को समझने से पहले इनेक्यूलिटी को समझना बहुत जवुरी है, हम उसको समझते हैं, ओपन इंटर्वल, एक्स बिलंग टू ए कॉमा ब, यह छोटा बैकट लगता है, ओके, डेट इज एक्स गेटर आर एक्वल एक्वल टू एक्वल टू पी, इस वाले में ए भी इंक्लूड है और बी इंक्लूड है, पर इस वाले में ए और बी इंक्लूड नहीं है, ए और बी के इंटर्वल में, जो भी नंबर आएंगे, वो सब इंक्लूड है, इसमें ए और बी इंक्लूड है, और उनके इंटर्व बल्स में जो भी नंबर से वो सब इंक्लोड है यह ओपन इंटर्वल की नाम से जाना जाता है इस तरह से रहता है एक्स विलॉंग तू इस तरह से यहां पर किलोजन पेक्ट लगा हो यहां पर ओपन वाला हूँ तो इसमींस इसका मीनिंग है कि एक्स इज गेटर देन ए और लेसर आर एक्वल टू बी यहां पर हम इसमींस यह पर उल्च पैप्ट टू ए ऐसे यह और लेसर देन बी होगा यह इंटर्वल से ठी ना understood infinity minus infinity say a this means x is greater than minus infinity or lesser than a minus infinity say a close interval that is x is greater than minus infinity or lesser or equal to a in similar way suppose that ऐसा हो this means x is greater or equal to a lesser than infinity x कैसा है x is greater or equal to a lesser than infinity पर infinity पर कभी close interval नहीं लगता है कोई भी number infinity के equal नहीं होता है कोई भी number infinity के equal नहीं होता है तो infinity पर कभी close interval नहीं लगता है understood understood अब हम कुछ inequalities को कैसे solve करते हैं उसको समझते हैं सब पूच करो this is our first inequality first is x-1 into x-3 is greater than 0 second x-1 into x-3 is lesser than 0 third x-1 into x-3 is greater than 0 okay इनको हमें क्या करना है solve करना है solve for x तो देखो हम इसे कैसे solve करेंगे सबसे पहले हम x-1 को 0 के equal करेंगे किसके equal करेंगे x-1 को 0 के equal तो x की value कितनी आएगी 1 आएगी फिर हम x-3 को 0 के equal करेंगे तो X equal to क्या आएगा minus 3 आएगा X equal to क्या आएगा minus 3 आएगा अब इन दोनों को हमने X की value 1 आ गई X की value minus 3 आ गई अब हम इसे number line पे draw कर लें ऐसा left hand side में negative value आती है lesser value आती है right hand side में greater value आती है तो suppose करो minus 3 इदर आ गया और 1 आपका इदर आ गया अब minus 3 और 1 ने इस पूरे number line को तीन भागों में divide करेगा है कितने भागों में divide करेगा एक बन से इदर बार लें ठीक है एक minus 3 से बन तक और एक minus 3 से minus infinity तक तो अब यहाँ plus से शुरू करेंगी हम plus फिर minus फिर plus ओके पहला step क्या है जो भी factors हों जैसे यहाँ पर x minus 1 factor है तो x minus 1 को हमने 0 के कुल किया और x की value equal to 1 आ गई फिर x plus 3 को 0 के कुल किया और x की value कितनी आ गई minus 3 आ गई तो यह तो number में लगए हमें minus 3 और 1 left hand sides में lesser वाले number आएंगे right hand sides में greater वाले number लखे जाएंगे understood अभी interval बन गया 1 से देखो अभी हाँ पर greater लगा हुआ है क्या लगा हुआ पहले वाले का आंसर देखें क्या लगा हुआ है greater greater means positive बाले interval अपने क्या होंगे काम क्यों होंगे positive बाले interval तो यह हो जाएगा minus infinity से minus 3 open interval में आएगा यह बाला फिर union ले ले 1 से infinity यह हो गया अपने पहले का answer okay minus infinity से minus 3 यह positive बाले interval और 1 से infinity अब महलों सपोच करो अब दूसरा बाला देखिएगा यहाँ पर solve करते हैं हम दूसरे बाले को यहाँ पर lesser का sign लगा हुआ है तो यह minus बाला interval काम आएगा तो यह हो जाएगा minus 3 से 1 हम इसे ऐसा लिख सकते है open interval minus 3 से 1 यह पर ऐसा लिख सकते है x is greater than minus 3 और lesser than 1 अब तीसरा बाला लेते हैं तीसरा बाला तीसरे बाला पहले बाला जैसा से हमें बस यहाँ पर क्या लगा हुआ है एक को लगा हुआ है तो यहाँ पर यह हो जाएगा तीसरे कांस है minus infinity से minus 3 close interval यहाँ पर open की जगह क्या जाएगा किलोज इंटरबल आ जाएगा union 1 से infinity infinity वाले पर कभी close interval नहीं लगेगा always क्या लगेगा open interval लगेगा अब यहाँ मार लो एक चोथा question भी लेते हैं सपोच करो चोथा question इस तरह से ले लें इसका रूप this is x minus 1 x plus 3 is lesser r equal to 0 equal लगा लिया हमने इधर तो lesser है तो negative वाला interval काम का होगा equal भी लगा हुआ है तो minus 1 से 1 क्या होगा close interval होगा that is x is greater r equal to minus 3 or lesser r equal to 1 understood x is greater r equal to minus 3 or lesser r equal to 1 यह क्या होगा अपने उसके inequality के solutions होगे real number पर next examples x plus 1 into x plus 5 into x minus 3 is greater than 0 इसमें कितने हैं 3 factors है इसमें lesser than 0 लगा हुआ इसमें greater r equal to 0 इसमें lesser r equal to 0 है तो हम इने कैसे solve करेंगे देखो सबसे पहले हम number line बनाते हैं किस तरह से बनाएंगे x plus 1 को 0 के equal करेंगे तो x की value हमें क्या मिलेगी x equal to minus 1 मिलेगा ओके understood अब हम x plus 3 5 को 0 के equal करते हैं तो x equal to minus 5 और फिर x minus 3 को 0 के equal करेंगे तो x equal to 3 तो इन नम्बर लाइन में इस पॉइंट को हम क्या करने हैं माइनस लखेंगे यहाँ plus लखेंगे यहाँ पर minus लखेंगे पिलस से सुरू करेंगे पिलस माइनस पिलस माइनस ओके understood अब गेटर वाले में first में देखिएगा first में क्या गेटर का sign है तो positive वाले interval क्या होंगे अपने answer होंगे इसके so this is minus 5 से minus 1 union 3 से infinity 3 से infinity ओके दूसरा दूसरे में लेसर लगा हुआ है तो इस negative वाले interval अपने काम क्या होंगे negative वाले interval में इधर क्या है देखो minus infinity से minus 5 union minus 1 से 3 देखो सम में एक कुल का sign नहीं है तो सम में open interval का इस होगा third greater भी है और इक कुल का sign है तो positive वाले interval काम क्या होंगे this is positive वाले interval में और equal लगा हुआ है तो close interval आएगा minus 5 से minus 1 किलोज interval फिर union 3 से infinity infinity पर open interval लगेगा क्या लगेगा infinity पर open interval fourth fourth देखिएगा fourth में lesser or equal to है lesser है तो negative वाले interval अपने क्या होंगे इसके answer होंगे this is minus infinity से minus 5 और equal का sign लगा हुआ है तो minus 5 पर क्या लगेगा close interval होगा union minus 1 से 3 close interval इसको हमें solve करना है इनको तो यहां हमें पहले इनका factorization करना पड़ेगा अभी तक हमें factors बने हुए मिल रहे थे अब हम इनका क्या करेंगे factorization करेंगे फिर इनका solve करेंगे तो कि तो फरस्ट फरस्ट देखिएगा x square इसका हम factorization करेंगे तो minus 3x minus x plus 2 is greater are equal to 0 होगा इसका factorization okay this is x no this is 2x हो गया था ओके 3x को हम किस तरह से बेख करेंगे minus 2x minus x और दोनों का product करने पर कितना आना चाहिए 2 आना चाहिए तो आ रहा है this is x common ले लिए तो x minus 2 minus 1 x minus 2 is greater are equal to 0 x minus 2 is taken to common so x minus 2 into x minus 1 is greater are equal to 0 हम number line draw कर लेंगे क्या कर लेंगे number line draw करके इसको find out कर लेंगे तो number line हम draw करके आपको बताते हैं किस तरह से number line draw होगी सब यह हो जाएगी अपनी देखो इसको हम x minus 2 को 0 के क्कुल करेंगे तो x की value कितनी आएगी 2 आएगी और x minus 1 को 0 के क्कुल करेंगे तो x की value बन आएगी दिस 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 पिलस माइनस पिलस ओके तो गेटर लगा हुआ है क्या तो अपना answer क्या हो जायागा यह positive positive वाले होंगे तो minus infinity से 1 union 2 से infinity this is अबर answer ओके इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि कैसे लखेंगे दोखो इसको x is greater than minus infinity and lesser are equal to 1 और x is greater are equal to 2 and lesser than infinity इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है ओके नाओ next second this one 7x square minus 5x minus 2 तो इसका हम factorization करेंगे तो this is 7x square minus 7x plus 2x minus 2 is lesser than 0 okay understood इस तरह से हम उसको factorization करेंगे अब इसमेंसे हम 7x को common ले लें तो this is x minus 1 इदार हम 2 को common ले लें तो this is x minus 1 is lesser are equal to 0 अब x minus 1 को common लें तो this is 7x plus 2 okay इसको हम number line पर क्या कर लें ड्रो कर लें एक्स माइनस 1 को 0 के कुल करेंगे तो x की value बनाएगी 7x plus 2 को 0 के कुल करेंगे तो x की value minus 2 upon 7 होगी okay अब यहाँ पर number line हम छोटा सा बनाए लेते हैं this is minus 2 upon 7 and this is 1 this one this one this one अब देखो a plus minus a plus अब lesser लगा हुआ है इसमें क्या लगा हुआ है inequality में lesser तो negative बाला interval अपना क्या हो जाएगा answer हो जाएगा तो इसका answer हो जाएगा minus 2 upon 7 से 1 minus 2 upon 7 से 1 किलो जेंटरवल यह हो जाएगा अपना answer minus 2 upon 7 से 1 किलो जेंटरवल क्या होगा क्योंकि इसमें equal ही साथ में लगा हुआ है ओके देखो नेक्स एक्जामपल 1 minus x into 2 plus x is greater or equal to 0 यहाँ पर x का coefficient क्या है बन नहीं है तो next के coefficient को क्या करेंगे बन करेंगे ओके कैसे बन करेंगे इसमें से minus 1 common निकालेंगे minus 1 common निकाला तो यह क्या हो जाएगा x minus 1 this is x plus 2 is greater or equal to 0 ओके dividing by minus 1 dividing by minus 1 minus 1 से throughout divide कर देंगे देखो नेटिब नंबर से inequality को divide करेंगे या multiply करेंगे तो equality का sign change हो जाता है क्या हो जाएगा inequality का sign change हो जाएगा so this is ऐसा हम लखेंगे x minus 1 x plus 2 is lesser or equal to 0 upon minus 1 हमने throughout minus 1 से divide कर दिया तो इसका inequality change हो गया x minus 1 x plus 2 is lesser or equal to क्या हो गया 0 हो गया अब हम इसको simplify कर लें देखो x minus 1 को बन के 0 के क्कुल करेंगे x minus 1 को 0 के क्कुल करेंगे तो हमें x की value क्या क्या कर लें ड्रो कर लें ऐसा एक तीर इंट्रेवल बनेंगे दिस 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 पिलस माइनस पिलस ओके अब लेसर लगा हुए तो माइनस वाला इंट्रेवल काम का होगा तो X किसे बिलॉंग करेगा एकस बिलॉंग टू माइनस तू से 1 या फिर एकस इज गेटर र इक्वल टू माइनस तू और लेसर आर इक्वल टू क्या होगा बन होगा ओके अब सेचेंड कोश्चन देखिएगा सेकेंड तू पिलस एक्स इन्टू थी माइनस एक्स इज लेसर और इक्वल टू चीज़ अब देखो एक्स प्लस टू हो जाएगा यहाँ पर एक्स का कोफिशेंट बन नहीं है माइनस बन है तो हम इसमें से माइनस बन को क्या करेंगे से कॉमन नकाल लेंगे तो इस फ्री माइनस एक्स लेसर और माइनस बन से डिवाइट करेंगे तो इन्टू इन्टू एक्स माइनस थ्री इस गेटर आर एक्वल टू जीज़ ओके अब हम एक्स प्लस नंबर लाइन पर इसे एक्स प्लस टू को जीरो के कुल करेंगे तो एक्स की वैलू माइनस टू आएगी एक्स माइनस थ्री को जीरो के कुल करेंगे तो एक्स की वैलू थ्री आएगी डिस दिस दिस पिलस माइनस पिलस ओके अब गेटर है लगा उआ है आप तो पॉझ पिलस वाली इंटरवल अपने काम के होंगे तो अपना आंसर हो जाएगा माइनस टू यूनियल त्री से इनसिनिटी ओके अपना क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा क्वाइटेटेक इनेग्विटी से मीनिंग है कि फ्रंक्सन इनेखुलिटी हम किसमा फाइन्ड आउट करना चाहते हैं क्वाइटेटेक हो जिसकी डिगरी मैक्जिम कितनी हो 2 हो यह सपोच करो AX स्कॉार पिलस BX पिलस C तो देखो क्वाइटेक एक कुईशन में एक दिस्क्रिम्नेंट होता है जिसे हम B सकॉर माइनस 4C इसका फार्मूला होता है जिसे हम किसे नोट करते हैं D से नोट करते हैं क्वाइडिटेक एक्विशन में उके तो इसमें तीन तरह की situation बनती है पहली situation एह है D is greater than 0 जब D greater than 0 होते है तो स्क्वाइडिटेक expression का क्या हो जाता है फ्रेक्टराइजेशन हो करता है और उसके हम दो рок Sabbath को क्या कर सकते हैं यह तो साल यह और हम को श्रीनिक होका है यह तो उसके कुछ इंटरवल में और यहुटन समय गेटर देन जीरो होगा पूरा एक्सप्रेशन और कुछ इंटर्वल में लेसर देन जीरो होगा ओके इस वाले केस में कुछ इंटर्वल में वह एफ एक्स या क्वाइडेटिक एक्सप्रेशन गेटर देन जीरो होगा कुछ इंटर्वल में लेसर देन जीरोगा अब आते हैं is always greater than 0, fx is always greater than 0, if a is greater than 0, और दूसरी सुच्छिएशन यह बनेंगी, fx is always lesser than 0, if a is lesser than 0, a कैसा हो, lesser than 0 हो, okay, fx कैसा हो, fx is greater than 0, if a is greater than 0, and fx is lesser than 0, if a is lesser than 0, यहाँ पर fx से मतलब है, ax square plus bx plus c, कैसा होगा, greater than 0 होगा, यदि a positive हो, x square का coefficient यदि positive होता है, तो इस सारे का सारा expression कैसा होगा, always greater than 0 होगा, for all real number, real number के लिए, और if a is lesser than 0, तो fx is lesser than 0, for all real number, सारे के सारे real number के लिए, वो कैसा होगा, lesser than 0 होगा, means, यदि quadratic expression का discriminant कैसा आता है, negative आता है, या उसके roots imaginary होते हैं, तो वो पूरा expression, या तो सारे real number के लिए, greater than 0 होगा, या फिर सारे real number के लिए, lesser than 0 होगा, greater than 0 कब होगा, जब x square का coefficient positive हो, और lesser than 0 कब होगा, जब x square का coefficient कैसा हो, negative हो, ओके, understood, ओके, नाओ, इसको हम यह के example की दोवारा समझते हैं, suppose करोगे कोई expression है, x square plus x plus 1, अब इसका discriminant कैसा है, lesser than 0 है, discriminant इसका निकाल लेंगे, तो 1 square minus 4 into 1 into 1 equal to minus 3 आएगा, इसका discriminant कितना आएगा, discriminant minus 3 आएगा, means इसका discriminant negative है, तो जो function है अपना जे, x square plus x plus 1, इस greater than 0 होगा, for all real number, सारे real number के लिए इसकी value कैसी होगी, greater than 0 होगी, हम इसमें कोई भी real number पुट करें, इसकी जो value होगी, वह कैसी होगी, greater than 0 होगी, positive होगी, because इसका discriminant कैसा है, negative है, और x square का coefficient कैसा है, positive है, okay, understood, now next example, minus 2x square plus 3x minus 4, हमें इस पता करना है कि एक्सप्रेशन की क्या value होगी real number पर, तो सबसे पहले हम इसके discriminant को find out करेंगे, 3 square, b की value कितनी है, 3 है, minus 4a, a कितना है, minus 2c कितना है, minus 4 है, तो d equal to हो जाएगा, 9 minus 32, that is 0, इसका discriminant that is lesser than 0, discriminant इसका कैसा आ रहा, lesser than 0 आ रहा, तो या तो यह सारे real number पर positive होगा, या सारे real number पर negative होगा, एक कौन decide करेगा, x square का coefficient decide करेगा, यहाँ पर x square का coefficient कैसा है, negative है, तो इस सारा का सारा expression, जो minus 2x square plus 3x minus 4, is lesser than 0 होगा, for all real number, सारे के सारे real number पर expression कैसा होगा, lesser than 0 होगा, यहाँ इस expression में आप कोई भी real number पुट करेंगे, तो इसकी value कैसी आएगी, negative आएगी, आप चाहे, minus 1 पुट करो, चाहे, minus 100 पुट करो, या 100 पुट करो, या 200 या 300, x की जगह आप कुछ भी पुट करेंगे, इस वाले expression की value कैसी आएगी, negative आएगी, means lesser than 0, तो expression सारे real number के लिए कैसा होगा, lesser than 0 होगा, okay, understood, the values of a for which the expression x square minus 3a minus 1x plus 2a square plus 2a minus 11 is always positive, हमें a की ऐसी value को find out करना है, जिसमें expression की value कैसी हो, always positive हो, अब देखो यहाँ पर x square का coefficient बन है, 1 is always greater than 0, मतलब यह positive होने के लिए जबूरी है, के इसके discriminant कैसा हो, lesser than 0 हो, हमें इसके discriminant को lesser than 0 करना पड़ेगा, तो हम d को find out करते हैं, d equal to क्या होता है, minus b, minus 3a minus 1 का whole square, यह होता है discriminant का formula b square minus 4ac, okay, minus 4ac, c कितना है यहाँ पर, c है 2a square plus 2a minus 11, यह c है, तो इस discriminant को lesser than 0 होना पड़ेगा, तो इस discriminant को कैसा lesser than 0 होना पड़ेगा, यह यह सारा expression always positive है, तो discriminant कैसा होगा, lesser than 0 होगा, तो इस थ्री a minus 1 का whole square, minus 4, 2a square plus 2a minus 11, is lesser than 0, is lesser than 0, तो इस थ्री a minus 1 का whole square, is lesser than 0, ओके, अब दिस इस a square, a square, minus 14a plus 45 is lesser than 0, अब हम इसका factorization करेंगे, तो a square minus 9a minus 5a plus 45 is lesser than 0, a, a minus 9 minus 5, a minus 9 is lesser than 0, a minus 9 common लिया, a minus 9 into a minus 5 is lesser than 0, ओके, factorization किया तो यह बन गया, a minus 9 into a minus 5 is lesser than 0, अब हम number line में इसे क्या करेंगे, ड्रो करेंगे, जिस इच, एकी value 9 होगी या एकी value 5 होगी, इसको 0 के क्कुल मानने पर, तो 5 इदर आएगा, 9 इदर आएगा, इपूरे number line को तीन भागों में डिवाइट करेंगा, पिलस, minus, पिलस, अब lesser लगा हुआ है, तो minus वाला interval अपने काम का होगा, तो इसका जो answer होगा, वो हो जाएगा, age greater than 5, and lesser than 9, और, 5 to 9 ओपर interval, एकी ये value होगी, एकी value, यदि ये expression, always positive है ये expression, तो एकी value को हमें 5 और 9 के बीच में लखना पड़ेगा, age greater than 5, and lesser than 9, okay, understood?